Open Mind Guruji के यूट्यूब चैनल में आपका फिर एक बार स्वागत है। तो आज का ये सेशन उन स्टूडेंट के लिए जो बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि हमारा एग्जाम कब होगा और सर हमारा टाइम टेबल कब आएगा, क्यों तो बहुत सारी ढेर सारी कमेंट है कि सर हमारी एग्जाम की डेट क्या रहेगी। तो अभी एग्जाम तो एक नहीं होती, आपको पता है एग्जाम दो होती है, एक होती है Practical और दूसरी होती है हमारी ऑनलाइन सीबीटी होती है, जो कि theory, employability skill, engineering drawing और वर्कशॉप कैलकुलेशन कंबाइन एग्जाम होती है एक ही। और एग्जाम पैटर्न क्या होता है ये भी हमने इसके पहले सेशन आपको दे दिया है, यानी कि वीडियो बना के अपलोड कर दिया है और आपको चैनल पे मिल ही गया होगा कि एग्जाम पैटर्न क्या है और साथ साथ में उसका पासिंग मार्क्स क्या होता है। लेकिन आज का सेशन क्या है कि आपका जो टाइम टेबल आया है वो किस डेट को आपको क्या करना है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, क्यों तो अभी आपका आपका जो इंतजार था इंतजार खत्म हो चुका है, तो आपको क्या करना है, अभी पढ़ाई पे लग जाना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि एक्चुअल में किस तारीख से, मतलब कौन सी तारीख हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों तो जो लेटर है वो लेटर किसका है, ministry of skill development and entrepreneurship, ये जो हमारा डिपार्टमेंट है जो हमें क्या करता है, डीजीटी बोलती है उसको शॉर्ट में। अभी आपने सब कुछ पढ़ लिया, अभी जो 2nd Year में उनको सब पता है, 1st ईयर वालों को कुछ नया लग रहा होगा, ठीक है। तो ये 5 तारीख का लेटर है, 5 जून का लगभग। तो अभी यहाँ पे उन्होंने अभी डिटेल में बहुत सारा लिखा है, बट आपके काम का नहीं है। यहाँ पे सीधा सीधा लिखा है कि शेड्यूल दिया है कि सीटीएस की हमारी एग्जाम कब होने वाली है, मेन एग्जामिनेशन जो होती है फाइनल कौन कब होने वाली है। तो नीचे आके अगर हम देखते हैं जो इंपॉर्टेंट डेट है वही हम बताएंगे। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए है कि एग्जाम फी सबमिट करना। अभी देखिए अभी तक आपको एग्जाम फी सबमिट कर देना था, ठीक है, लेकिन नहीं किए होंगे तो आपको अभी लास्ट चांस है। लास्ट चांस यानी कि आपको लास्ट समय, अगर आप यानी कि आप क्या, आपको क्या करना, देखिए यहाँ पे 30 जून भले ही लिखा होगा, लेकिन आपको क्या करना है कि तीस, तीस नहीं कितना, तेरह जुलाई से, तेरह जुलाई से पहले आपको क्या कर देना है, आपका एग्जाम फीस पेड कर देना है कॉलेज में जाके याद से। क्यों तो अगर 13 जुलाई आपकी एक बार निकल गई तो आपका एग्जाम इस साल होने वाला नहीं है। और आपको पता है कि नया अपडेट क्या है कि आपको 3 ही अटेम्प्ट मिलनी है सप्लीमेंट, मतलब 3+1, एक रेगुलर और 3 आपकी सप्लीमेंट की अटेम्प्ट मिलने वाली है। चाहे वो आप एग्जाम दो या तो मत दो, आपको सिर्फ उतने टाइम तक ही आपका आईटीआई वैलिड है। अगर आप एग्जाम नहीं देते हो 3 बार तभी भी आपका क्या हो जाएगा, एक्सपायर्ड हो जाएगा। इसलिए ये मिस नहीं होने को ना सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए ये है, ठीक है। आगे में दूसरी तारीख कि Practical एग्जाम, सभी को पता है कि पहले क्या होती है हमारी Practical एग्जाम होती है। पहले कौन सी होती है, Practical. उस Practical एग्जाम हमारी कब से स्टार्ट होने वाली है, 1 तारीख से लेकर 5 तारीख के बीच में। तो आप कहेंगे सर ये क्या 5 दिन एग्जाम होती है? नहीं, 5 दिन एग्जाम नहीं होती है, 2 दिन आपका 1st ईयर रहेगा और 2 दिन आपका क्या रहेगा, 2nd ईयर रहेगा। अभी डिपेंड करता है कि आपका ट्रेड कौन सा है, 1 ईयर वाला है, 2 ईयर वाला है, आप 1st ईयर में हो 2nd ईयर हो, उसके हिसाब से। तो आप पूछेंगे सर हमारा कब एग्जाम है, तो आपका जब हॉल टिकट आएगा, हॉल टिकट जब आपका जनरेट होगा तब आपको पता ही चल जाएगा। जैसे आप आप देखेंगे तो ये सब होने के बाद आपको ये Practical हॉल टिकट जो आएगा ना Practical का, वो सत्रह जुलाई को मिल जाएगा। कितना जुलाई? सत्रह जुलाई मतलब लगभग आपको एक महीने से भी ज़्यादा, लगभग डेढ़ महीना आपके हाथ में। उसके बाद जो मेन एग्जाम होती है, सबसे आसान भी बोल सकते हो और जो पढ़ाई नहीं करेंगे उनके लिए सबसे डिफिकल्ट भी, तो CBT exam. तो CBT exam देखेंगे आप तो ये सात अगस्त से स्टार्ट होगी और सत्ताईस अगस्त। तो आप कहेंगे सर मेरा नंबर कब आएगा, तो आपका नंबर कब आएगा कैसे पता चलेगा? जब आप, आप अपना हॉल टिकट डाउनलोड करेंगे, वो भी एक अगस्त से आपका हॉल टिकट आना स्टार्ट हो जाएगा। आपको पता है कि इसे बैचेस बैचेस में आपका एग्जाम होता है, एक साथ सभी का नहीं होता है। वो मतलब पूरा लगभग बीस दिन हमारा एग्जाम चलने वाला है। कितना दिन? बीस दिन। तो मैं भी कभी कभी छूट गए हो तो उनके लिए बाद में भी एग्जाम ले लेते हैं। अभी वो देखेंगे कि होता क्या है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट था कि CBT exam हमारी सात अगस्त है, तो उससे पहले आपको पूरा आपको पढ़ लेना है। Practical हमारा एक अगस्त से पाँच अगस्त, और उससे भी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि आपको एग्जाम भी पेड कर देना है बराबर तीस जुलाई के पहले, ठीक है। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट अपडेट था किसके लिए, एग्जामिनेशन का हमारा टाइम टेबल या तो शेड्यूल क्या है उसके ऊपर, ठीक है। अगर आपको पढ़ना है तो Playlist में जाना है अपने चैनल पे, और वहाँ पे Playlist में सभी Playlist अवेलेबल है। Electrician का है, first year, second year, employability skill, engineering drawing, उसके साथ साथ में आ, मतलब जो भी हमारे लिए जो भी इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ हमने वहाँ पे क्लियर कर दे। Playlist ऑलरेडी रेडी, आप देखेंगे तो एकदम खूबसूरत तरीके से सब कुछ हमने डिजाइन करके आपके लिए सेशन अपलोड करके रखे पहले, ठीक है। तो यहाँ पे अगर और भी कुछ आपके दिमाग में या तो और भी आपके सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट हो सकता है आप तक आपको रिप्लाई भी मिल जाएगा। और अगर चैनल पे नए हो तो याद से चैनल को क्या कर देना, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, ताकि जब भी इस तरह का हम नया वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन आने वाला, ठीक है। यहाँ पे इस सेशन को रोक देते हैं, धन्यवाद।